हाई फ्रेंड्स, आज मैं एक एंटिबाइटिक जेल का रिव्यू करने जा रहा हूँ कील मुहासों को दूर करने के लिए इस प्रोडक्ट को एपलाई करने की एडवाइस की जाती है पिंपल के ओर जेल ब्रांड नेम से यह मार्केट में उपलब्द होता है जर्मन रिमेडीज के दोरे इसका प्रोडक्शन किया जाता है कीमत के अगर बात करें तो 20 ग्राम के एक जेल मार्केट में 65 रुपीज की उपलब्द होती है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आ जाएं और आप मेरे कोई भी वीडियो को मिस्त ना करें अगर आपने इस प्रोड़क्ट को इस्तिमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्स्पिरियंस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिख कर मुझे चरूर बताएं आए फ्रेंड्स वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले देखते हैं इसके कमपोजीशन के बारे में तो फ्रेंड्स इस ओंटमेंट में 1% बाइवेट क्लिंडा माई से नुपलब्ध होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इसके कुछ बैकलफिक ब्रांज के बारे में तो फ्रेंड्स क्लिंजी टॉपिकल जेल जिसे सेंटियागो लाइफ साइंसे प्राइवेट लिमिटेड के दौरा बनाये जाता है क्लिंजी टॉप जेल जिसे युनिवर्सल ट्विन लैप्स के दौरा बनाये जाता है Eachnesol Gel जिसे Cistopic Laboratories Private Limited के दौरा बनाय जाता है Klinja 1% Gel जिसे Bennett Myford Pharmaceuticals के दौरा बनाय जाता है औरKlindamycin Phosphate Gel जिसे Nange Men's Science Pharma Limited के दौरा बनाय जाता है France Market में मिलने वाले same composition के साथ उपलब ये कुछे से different brands होते हैं जो आप इस medicine के नह मिलने की पर पर्चेस कर सकते हैं और अपना काम चला सकते हैं आपको एफेक्ट सेम मिलता है क्योंकि इनके अंदर का साल्ट एकम पूजिशन सेम होता है अब देखते हैं फ्रेंड्स इसके कुछ प्रमुक इस्तिमाल के बारे में तो जैसा मैंने पहले आपको बताया है कि इस मैडिसिन को इस्तमाल कील मुहासुक लिए किया जाता है यह आपके चेहरे चेस्ट में पीट पर या सरीर के किसी अन्य हिस्से पर दाल या फुंसी गरूप में दिखाई देता है यह उन इस्थानों पर बैक्टिरिया के द्वारा होने वाले घाव पर हमला करता है और उसे ठीक करता ह इस मेडिसिन का इस्तमाल बाहरी अंगों के लिए किया जाता है एक्स्टरनल यूज किया है मेडिसिन होती है इंटरनल इस मेडिसिन को इस्तमाल नहीं करना चाहिए आम तोर पर इस दवा की पतली परत लगाना चाहिए और लगाने के पहले उस इस्थान को साफ करना इस मेडिसिन को लगाने के दोरान कभी-कभी यह देखा जाता है कि आपको कुछ side effect होते हैं जैसे लगाने वाली जगह पर reaction का होना जलन का होना, खुजली का होना, या लालिमा का होना, तचपर रैसेस होना पेट में दर्द होना, जीमी चलाना, चक्कर आना, उल्टी होना या डारिया होना आम तोर पर यह बहुत कम होते हैं, परन्तु अगर आपको अधिक हो रहे हैं तो आपको अपने डाक्टर से इस बारे में उचित परमर्स आवाच से करना चाहिए इस मेडिसिन को लेने के दोरान जनरली यह देखा गया है, कुछ दिन के अंदर आपको बहतर महसूस होता है लेकिन डाक्टर के दोरा सजिस्ट किया गया डियूरेशन यानि जितने समय के लिए डाक्टर ने आपको बोला हो आपको इस medicine को इस्तिमाल करना चाहिए otherwise आपको infection दुबारा वापस आ सकता है और पुने इसका इलाज करना कठीन हो जाता है इस medicine को इस्तिमाल करने के लिए मैंने तरीक आपको पहले ही बताया है कि पहले इस्थान को अच्छी तरह से साफ करना चाहिए उसके पस्चाथी आपको इसे लगाना चाहिए इस medicine के बारे में कुछ specific बाते में आपसे share करता हूँ इस medicine को कील मुहसब को इलाज के लिए आपको लगाने के advice की जाती है कील मुहसब में सुधार देखने के लिए आपको इस medicine को लंबे समय तक इस्तमाल करने की सलाह देता हूँ कयोंकि यह समय लेता है आपको धैरे रखना चाहिए और हर दिन इसको इस्तमाल करना चाहिए जेल को इस्तमाल करने से पहले आपको तपच को mild cleaner से साफ करना चाहिए और सुखाना चाहिए आपको मुहासों से प्रहावीत तचा को सूखा करने के परसाथ इस मेडिसिन को पतली परत के रूप में लगाना चाहिए मेडिसिन को लगाने के परचाद आपको मामूली जलन, चुबन या खुजली का हैसास हो सकता है यह परिशानी अगर आपकी जल्दी खातम नहीं होती तो आपको अपने डाक्टर से परामर्स करना चाहिए अगर आपको लगता है कि जिस स्थान पर आप मेडिसिन का इस्तिमाल कर रहे हैं तो आपको आराम लगने की बजाय जलन और संक्रमन अधिक बढ़ रहा है तो आपको इसका इस्तिमाल बंद करना चाहिए और अपने डाक्टर से परामर्स करना चाहिए इस मेडिसिन के इस्तिमाल करने के दौरान आपको इल्कोहल का सेवर नहीं करना चाहिए गरबहस्ता और इस्तनपान के दूरेशन में अगर आप हैं तो आपको अपने डाक्टर से परामर्स करना चाहिए किड्नी और लिवर रोग से जुड़ी किसी समस्यक अगर आप सामना कर रहे हैं तो आप अपने डाक्टर से परमर्स करें क्योंकि ऐसी स्थिती में डोज एड़ेस्टमेंट की जरूरत पढ़ सकती है तो फ्रेंड्स यह था एक छोटा सा रिवी मेडिसिन के उपर उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू